गजव की बात है कासी में आ करके देखना बगवाने संकर जी प्रत्यक्ष है इसका प्रमान है आप चले जाना कालभेरों की तरफ कालभेरों की देउता कौन है कुट्था कालभेरों की अदो की बात है आप भूल से पहुँच्मत जाना बारा ग्यारा बज़ेदी मैं इस्मारा आज जवी थे वीस पचीफ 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 कुट्थम का जुन्वा और आप देखो, ना तो शंकर जी के मंदर में आपको कुत्ते मिलेंगे, ना शंकर मोचन में कुत्ते मिलेंगे, लेकिन काल वेराओं के मंदर में बड़े ठाट से पाउं पुशार करके दिन के बारा बजी कुत्ते सो रहे होंगे, इसी के हम्मत है कि उनको हटा दे, कुत्ते क दोटा रहते हैं हमारे दcarbon Road का मंदरो बुलो ऐसा उता नहीं ए जो और शीत्ला माता मंदर चल जाना कहीं मिलोगा, जाये मनस्शिक में मिले जाती है जाती है विश्धुनाजी के तब ब्रखव, बैयल,スलिभा काशी के बैयल भी ऐसे वैसे थुड़ी है जहां बैठ जाएं तो फिरोने परवानी की गाड़ी आ रहे ही की जो भी होगा सब इतरसर घुमगाम करके जाएंगे वो भीट में बैठ कर क्या राम से मंतन करें बैठ गया तो बैठ गया और नियत नगा हमारी नगरी है तुम लोग बाद में आखर कि रहे हो ऐसे आप प्रत्रक और संकट मोचा अनमांजी चले जाना हुआ है हमारे यहां ब्रिंदावन की तरह वो चस्मानी उतारते हैं हा अब एक कदम उपर उठ गए पहले केली खा के मान जाती थी अब तुम ये दर्जन केला दे दो जब तक ठूटी नी दोगी तब तक आहां गर्मी का टाइम है मालेक ठूटी जाहिए शंकन मोचन अनुमान जी में बंदर खूब हैं लेकन वो सीधे आपके हाँ से जो प्रशाद लेकर के आप आ रहा है होना सीधे प्रकट प्रकभजा करते हैं अगर आपने खोल की गिरा दिया तो ठीक है श्वामी बिवेकन जी की आपने प्रशिद्य बात सुनी होगी आपने हाथ देखा ना उनका ऐसा हाथ जहांकी कहां की है काशी की है शंकन मोचन अनुमान जी का दर्शन करके वो लोट रहे थे और एक बंदर ने उनका प्युच चंगे थे और वो भी भागे जब भागने लगे तो एक बुजरुक सन्यासी जा रहा था है नौजवान सन्यासी बंदर से टर गया जितना तू भागेगा बंदर उतनी तुझे दोड़ाएंगे इसकी तरफ तू मुए पल्ट करके ख़़ा हो जाओ देख पर बंदर वहीं क बिवेकानन जी ने कि दुश्मन से भागो मत तुम जितने भागोगे आपत्यां आपका पीछा करेंगी इसलिए आपत्यों को डट करके मुकाबला खरो तुमारी फत्य होगी कि कासी से सीखा और मैंने कहां से यह पढ़ा मालूम मैं घूमते घूमते भ्रमन करते हुए कन्य कमारी गया कन्या कुमारी में विवेकानन जी का जो हां पर प्रिय दर्सिनी बनी हुई है ना उसमें ये चित्र के साथ में मैंने पढ़ा कि ये काह यू़ी वरे की के बात यह है कि कासी में जो लोग पहले जाते थे वह अपने रहने के लिए मंदर बनाते थे घर बनाते थे और गर में एक छोटे से शहूलिंग बनाते थे लिए काशिय की गलिया वड़ी परश्दय है। और कासी भी दो हैं एक शिव काशी एक भेषणू का चेह, जो दिशाच्च में गाठ है आपका, तो इसका नाम दूसरा हो इया है, ग्राव व्थपफजी जुदियागाठ इगाठ अधर कहा गाठ है अधर जो कैसी है वो शिवकासी है और शिक्दियागाठ चेह दार्के जो किसी है वो काशी विष्णु इधर के देवतापं भोलेनाप जी हैं और विवाई अधर के देवताप बिंदू माधो भगवान है पर विंदू माधो भगवान का नाम तो माधो जी का धराहुरा उसे को तोड़कर के जो मस्यिद बना दी गई पर विंदु मादव भगवान आज भी कासीम विराज रहे हैं आप पाप पंच गंगा घाट पर उपर चलना और उपर चलकर के जब मजजिद आये तो किसी से पूछना भईया विंदु मादव भगवान कहा है तो वही पर उपर शिलियों से चड़ते ही सामने एक कोठी ह और उस कोठी के दूसरी मंजल पर विंदु मादव भगवान अभी भी प्रतिच्छा कर रहे हैं कि योगी की नजर विस्वनाजी के तरफ तो दुनिया की है विंदु मादव के धरौरा पर कप पड़ेगी जब हमारा भी मंदर हमें वापस मिलेगा ये वो विंदु मादव कैसी की तरह कुआ आप दुनिया में देखोंगे हर एक घर में कुआ हुता था…. क्यासे होता था एक अलमारि आप आओगे पानी, उले अलमारी को खोले गी और उस अलमारी के अंदर में ये छोटा शोप्ना हो एद ए और अद्रची शेप एद्वाविसरी से पानी खीच ले लोग बढ़ने लगे अब ऐसे धर्म प्राण मंदरों को जब वो खरीते हैं तो शोत्य शंकर जी को हम रखेंगे तो पूजा करनी पड़ेगी सो आधी रात में शंकर जी के स्योलिंग को खाना और गंगा जी किनारे चलिए कासी में वो लोग अभी भी भूत हैं कासी भूत नगरी है कि सब भूत है हम थोड़ी कहते हैं जो इस मिसान में रहें वो कौन है तावलों और आप कासी का शंकल पड़ो पन नगी कासी का संकल ओम विष्णू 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 राग्या प्रवर्तमाना स्यद्य प्रमणों नहीं तुतिये प्रादेश्री सो यिसे धा अपसंत्री सब्सक्रादद्र मुदी पर वरतकंडेे आर्या वरत थे réalité काशी तृ कंटक विराज्री टे महाज्मसाने भागी रध्या पस्च्म लगाते अश्री कासी वाके주AAAA और पूरी का सिमे रहने वाले का पह नृक भूल है裡 का सब हो कि अ इसलिए कभी ऐसा नहीं करना, शिव प्राण में स्पाक्ट रूप से लिखा हुआ है, पुणने छेत्रे कृते पापम, तीर छेत्र में जब भी जाये तो ध्यान रखना, शंती छेत्रानी तनमद्धे, पुणने दहानी चा भूरिशा, तत्र तत्र वसन प्राग्यस, ताद्रिशं चा भलम लभे, जैसे जैसे इस्थान में रह करके शोलिंगी पुजा करोगे, बैस आपको भल प्राते हुआ, पुणने चेत्रे कृतं पापं, पुणने चेत्रे कृतं पुल्यं, बहुदा रिद्धि मृच्छती, यदि आप मथोना जैसी नगरी में बैठ करके शिव पुरण को सुनोगे, तो बहुदा रिद्धि मृच्छती, आपके पुणने नित निरंतर बढ़ते जाएंगे, ब महत अनफी जायेते, पुणने चेत्रे में किया हुआ थोड़ा सावी पाप, महत अनफी जायेते, विशाल रूप धारम कर लेता है, इसलिए तीरत में निवास करते हुए बड़ा ध्यान रखना है,